हाय एवरीवन, तो दोस्तों I think आप सभी Lalit Narayan Mithila university Darbhanga part one English honours के स्टूडेंट्स होंगे और आप सभी का सेशन 2022 से 2025 होगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पार्ट वन के दोनों पेपर यानी paper one and paper two, इन दोनों पेपर का Guess Question आप सभी के बीच इस वीडियोस के माध्यम से डिस्कस करने जा रहे हैं। आप सभी दोनों पेपर के लिए इन सभी Guess Question को बढ़िया से जरूर कवर कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन न केवल इम्पोर्टेंट है बल्कि Examination में आना लगभग लगभग तय ही समझो। तो दोस्तों सबसे पहले हम पेपर वन को कवर कर लेते हैं। दोस्तों पेपर वन में क्या होगा, टोटल पांच ग्रुप में क्वेश्चन आएंगे, group A, group B, group C, group D और ग्रुप ई। पांच ग्रुप में क्वेश्चन आएंगे और पांचों ग्रुप में तीन तीन करके सवाल दिए रहेंगे, लेकिन आपको तीनों का जवाब नहीं देना होगा, उन तीन में से केवल और केवल एक का ही आपको जवाब देना होगा। तो पांच ग्रुप हो गया, पांचों ग्रुप में तीन तीन करके सवाल दिए रहेंगे, लेकिन हमें पांचों ग्रुप से केवल और केवल एक एक करके आंसर देना होगा। तो टोटल पांच क्वेश्चन का आप आंसर दोगे और पांचों क्वेश्चन बीस बीस मार्क्स करके होंगे, यानी बीस पंचे सौ, तो सौ मार्क्स का ही आपका पेपर वन होता है। तो सबसे पहले हम ग्रुप ए का Guess Question आपको बता देते हैं। देखिए ग्रुप ए में जो क्वेश्चन आएगा वो आएगा बैकग्राउंड स्टडीज से। बैकग्राउंड स्टडीज के लिए आप सभी इन पांचों प्रश्न को बढ़िया से कवर कर लीजिएगा। कौन कौन? The Renaissance and the Reformation, aestheticism, impressionism, humanism and imagism. Group A के लिए इस पांच को बढ़िया से जरूर कवर कर लीजिएगा। एक चीज और याद रखिएगा, आपको लगे कि ये ज़्यादा है तो स्टार्टिंग का तीन किसी भी हालत में जरूर कवर कर लीजिएगा। लास्ट का जो ये दो रह गया उसको थोड़ा बहुत आ, कम भी करोगे ना तो कोई इशू नहीं है, लेकिन ऊपर का तीन बेहतरीन तरीके से कवर कर लीजिएगा आप लोग। तो ये हो गया ग्रुप ए के लिए। अब ग्रुप बी की ओर आते हैं। ग्रुप बी में जो दोस्तों सवाल आएगा वो आएगा पोएट्री सेक्शन से, और पोएट्री के लिए आप लोग Elizabethan poetry, romantic poetry, confessional poetry, movement poets and Victorian poetry, इन सभी पोएट्री को बढ़िया से कवर कर लीजिएगा। एक चीज़ और याद रखिएगा, करना है पांचों, लेकिन ऊपर का तीन किसी भी हालत में बढ़िया से जरूर तैयार कर लीजिएगा। लास्ट का दो थोड़ा बहुत कम भी करोगे कोई इशू नहीं, लेकिन तीन स्टार्टिंग का होना ही चाहिए बढ़िया से। तो ये हो गया ग्रुप बी के लिए Guess Question. अब हम ग्रुप सी की ओर आते हैं। ग्रुप सी में जो दोस्तों सवाल आएगा वो आएगा ड्रामा और कॉमेडी, इन दोनों से आएगा, मिक्सचर होगा। तो इसके लिए आप लोग University wits, twentieth century poetic drama, anti sentimental comedy and problem plays. इन चारों क्वेश्चन को बढ़िया से जरूर कवर कर लीजिएगा। लास्ट का जो है प्रॉब्लम प्लेस, इसको थोड़ा बहुत कम भी करोगे नो इश्यू, लेकिन स्टार्टिंग का तीन एकदम बिल्कुल कंठस्थ होनी चाहिए, ये चीज़ याद रखिएगा। तो ये हो गया ग्रुप सी के लिए गेस क्वेश्चन। अब ग्रुप डी की ओर आते हैं। ग्रुप डी में जो दोस्तों सवाल आएगा वो आएगा नॉवेल सेक्शन से, और नॉवेल के लिए आप लोग historical novel, English women novelist, stream of consciousness novel, science fiction and gothic novel, इन सभी को कर लीजिएगा। ग्रुप डी बढ़िया से कवर हो जाएगा। एक चीज़ और याद रखिएगा, स्टार्टिंग का तीन बढ़िया से होनी चाहिए, बाद में की लास्ट का जो दो है उसको थोड़ा बहुत कवर कर लीजिएगा, काम चल जाएगा। तो ये हो गया ग्रुप डी के लिए गेस क्वेश्चन। अब हम लास्ट ग्रुप यानी ग्रुप ई की ओर आते हैं। ग्रुप ई में जो दोस्तों सवाल आएगा वो आपका आएगा एसे से, बायोग्राफी से और ऑटोबायोग्राफी से। तो एसे के लिए आप लोग इन दो एसे को कर लीजिएगा, periodical essays and personal essays, इन दो में से एक सवाल आ जाएंगे। इसके अलावा बायोग्राफी एंड ऑटोबायोग्राफी, इसको भी कवर कर लीजिएगा। इतना अगर आप कर लोगे तो आपका पेपर वन बढ़िया से कवर हो जाएगा। और एक चीज़ और बता दूं, ऊपर जितने क्वेश्चन देखे हो ग्रुप ए से लेकर के और ग्रुप ई तक जितने क्वेश्चन देखे हो गेस क्वेश्चन, हर क्वेश्चन के आंसर का पीडीएफ हमारे पास अवेलेबल है। अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पे आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, मैं आपको इन सभी प्रश्न का आंसर वाला पीडीएफ अवेलेबल करा दूंगा। न केवल आपको इन सभी क्वेश्चन का आंसर अवेलेबल कराऊंगा, बल्कि पेपर वन पेपर टू का जो सिलेबस है ये भी प्रोवाइड कराऊंगा, पेपर वन पेपर टू का जो क्वेश्चन बैंक है ये भी प्रोवाइड कराऊंगा। इसी प्रकार से पेपर वन और पेपर टू का ग्रुप वाइज मैं आपको क्लास नोट्स कंटेंट भी दूंगा और ढेरों वीडियोस भी दे दूंगा, जो कि सफिशिएंट रहेगा पेपर वन एंड पेपर टू के लिए। तो दोस्तों ये जो भी मैं बताया हूँ ये पेपर हुआ, पेपर वन का गेस क्वेश्चन हुआ। अब हम पेपर टू की ओर आते हैं। पेपर टू दोस्तों मिसलेनियस है, यहाँ पे आपको शॉर्ट पोएम पढ़ना होगा, लॉन्ग पोएम पढ़ना होगा और रिटोरिक एंड प्रोसोडी का सेक्शन आता है वो भी आपको कवर करना होगा। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं शॉर्ट पोएम। शॉर्ट पोएम में दोस्तों आपको इन सभी पोएम को कवर कर लेना है। यहाँ से दो प्रकार का सवाल आएगा, लॉन्ग क्वेश्चन भी और एक्सप्लेनेशन भी, जिसे आप लोग गोल्डन ट्रेजेडी कहते हो, वही मैं अभी बता रहा हूँ। गोल्डन ट्रेजेडी सेक्शन के लिए आप लोग केवल और केवल इन सभी पोएम को कर लीजिएगा, बढ़िया से कवर हो जाएगा। बीस मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन आएगा और पंद्रह मार्क्स का एक्सप्लेनेशन का सवाल आएगा, केवल और केवल इन सभी पोएम से, यानी पैंतीस मार्क्स का सवाल आएगा। कौन कौन पोएम आप करोगे? आप करोगे the pulley, My Last Duchess, To a Skylark, To the Skylark और To a Nightingale, The Retreat, Thought in a Garden, Youth and Age and Dover Witch. इन सभी पोयम को बढ़िया से कवर कर लीजिएगा, 35 मार्क्स आपका सिक्योर हो जाएगा। दो सवाल आएगा Explanation का जो कि साढ़े सात, साढ़े सात मार्क्स का होगा, यानी 15 मार्क्स का Explanation हो गया। और एक लॉन्ग क्वेश्चन आएगा पोयम का जो 20 मार्क्स का होगा, यानी 35 मार्क्स का सवाल आपका यहाँ से आएगा। गोल्डन ट्रेजेडी में आपको केवल और केवल इतना ही करना है। अब हम आ जाते हैं, और इसी को हम शॉर्ट पोएम कहते हैं, ये चीज़ याद रखिएगा। अब हम लोग आ जाते हैं लॉन्ग पोएम में। लॉन्ग पोएम में दो पोएम आपको पढ़ना होगा, एक the Rape of the Lock and एक the Eve of Saint Agnes. और इन दोनों पोएम से एक एक करके लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे जो कि 20-20 मार्क्स का होगा, तो 40 मार्क्स हो गया दोनों क्वेश्चन मिला करके। और एक एक करके Explanation के सवाल आएंगे, यानी कि साढ़े सात, साढ़े सात मार्क्स का वो होगा, तो 15 मार्क्स का Explanation और 40 मार्क्स का आपका लॉन्ग क्वेश्चन, तो 55 मार्क्स का क्वेश्चन आपका आएगा केवल और केवल इन दोनों लॉन्ग पोएम से। तो कौन-कौन आपको करना है, आपको the Rape of the Lock से कर लेना है और discuss the Rape of the Lock as a mock epic poem. इसी प्रकार से discuss the Rape of the Lock as a piece of satire और the Rape of the Lock का थीम क्या है और समरी क्या है, इन सभी को कर लीजिएगा, the Rape of the Lock complete हो जाएगा। तो ये हो गया the Rape of the Lock के लिए Guess Question। अब हम आते हैं the Eve of Saint Agnes के ऊपर। इसके लिए आप लोग इन दो क्वेश्चन को बढ़िया से कर लीजिएगा। कौन? Discuss medievalism in the Eve of Saint Agnes, discuss the Eve of Saint Agnes as a romantic poem. इसके अलावा, अ, the Eve of Saint Agnes का समरी क्या है, इसको भी आप सभी बढ़िया से कवर कर लीजिएगा। तो ये जो भी मैं बताया हूँ, अ, शॉर्ट पोएम और लॉन्ग पोएम के लिए, ये Guess Question केवल और केवल लॉन्ग क्वेश्चन के लिए है। लॉन्ग क्वेश्चन आपका बढ़िया से कवर हो जाएगा, Explanation ऑटोमेटिकली कवर हो जाएगा। लास्ट समय में मैं आपको ढेरों वीडियोस दे दूंगा, सफिशिएंट हो जाएगा। तो ये हो गया शॉर्ट पोएम और लॉन्ग पोएम। अब हम आ जाते हैं लास्ट जो सेक्शन है, अ, रिटोरिक प्रोसोडी का पेपर 2 में, उसके ऊपर। यहाँ पे क्या होगा, आपको केवल और केवल 4 सवाल का जवाब देना होगा। सवाल में आपको 8 के आसपास ऑप्शन देखने को मिलेंगे, लेकिन इस 8 में से आपको 4 का ही जवाब देना होगा और वो चारों ढाई ढाई मार्क्स करके होंगे, यानी 10 मार्क्स का आपका हो जाएगा लास्ट क्वेश्चन रिटोरिक प्रोसोडी वाला सेक्शन। तो इसके लिए आप कौन-कौन को प्रिपेयर करोगे, आप कर लेना pastoral elegy, dramatic monologue, transfer epithet, metonymy, free verse, hyperbole, climax, paradox, irony, Spenserian stanza and satire, इन सभी को कर लीजिएगा, आपका पेपर टू भी बढ़िया से कवर हो जाएगा। देखिए मैंने क्या बताया, पैंतीस मार्क्स का सवाल आपका आएगा केवल और केवल गोल्डन ट्रेजेडी से यानी शॉर्ट पोएम से। पचपन मार्क्स का सवाल आपका आएगा दो लॉन्ग पोएम यानी the eve of Saint Agnes and the rape of the lock से, और पंद्रह मार्क्स का आ, और बचा कितना, बचा आपका दस मार्क्स, तो दस मार्क्स का सवाल आपका आ जाएगा लास्ट सेक्शन यानी प्रोसोडी वाले सेक्शन से। तो टोटल कितना हो गया, पैंतीस, पचपन और दस, टोटल को आप जोड़ोगे तो ये हो जाएगा हंड्रेड। तो हंड्रेड मार्क्स का ये आपका पेपर टू भी हो गया। एक बार फिर लास्ट में बता दूं कि पेपर वन और पेपर टू इन दोनों पेपर का अभी आपने जो भी गेस क्वेश्चन देखा है हर प्रश्न का आंसर मेरे पास है। जैसे चाहे ये हो या फिर the rape of the lock का हो, ईव ऑफ संत एग्नेस का हो, या फिर गोल्डन ट्रेजेडी का हो, या फिर पेपर वन का हो, हर क्वेश्चन का आंसर हमारे पास अवेलेबल है और वो भी सिंपल लैंग्वेज में मैं लिखा हूँ, तो वो मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। और ना केवल वो प्रोवाइड कराऊंगा बल्कि पेपर वन पेपर टू का सिलेबस का पीडीएफ होगा, पेपर वन पेपर टू का जो क्वेश्चन बैंक है इसका पीडीएफ होगा, दो हज़ार सोलह से बाईस तक का क्वेश्चन होगा। बाद बाकी देखिए यहाँ पे मैं आपको क्लियरली दिखला दूँ, पेपर वन में ये ग्रुप ए का कंटेंट है, पेपर टू में ये ग्रुप बी का कंटेंट है, ये ग्रुप सी का, ग्रुप डी और ग्रुप ई, देख रहे हो ना, ग्रुप वाइज मैं आपको कंटेंट दूंगा। इसी प्रकार से पेपर टू का भी ग्रुप वाइज कंटेंट दूंगा, जैसे कि पोएम के लिए अलग पीडीएफ दूंगा, द रेप ऑफ लक के लिए अलग पीडीएफ, ईव ऑफ संत एग्नेस के लिए अलग पीडीएफ, प्रोसोडी सेक्शन के लिए अलग पीडीएफ, और इसके अलावा दोनों पेपर से मैं आपको ढेरों वीडियोस दूंगा। इसके अलावा कोई डाउट आएगी तो आप मुझे कॉल करके वो डाउट भी शेयर करेंगे। तो जिन स्टूडेंट्स को ये कंटेंट लेना हो, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा या फिर इवनिंग में कॉल कीजिएगा, मैं आपको ये सारा कुछ प्रोवाइड करा दूंगा। मेरा नंबर है seven zero four eight nine two eight seven four six. एक बार फिर बता दूं, जितने क्वेश्चन मैंने गेस कराया है वो सभी इस बार के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक भी क्वेश्चन इधर उधर नहीं होगा, ये चीज़ याद रखिएगा। ग्रुप वाइज हर एक क्वेश्चन एग्जाम में टैली करेगा, इसलिए आप सभी इन सभी प्रश्न को बढ़िया से कवर कर लीजिए। अगर इन सभी का आंसर आपके पास नहीं हो तो आप मुझे मैसेज या फिर कॉल कीजिएगा, मैं आपको ये प्रोवाइड करा दूंगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।